लखनलाल जी चाहते हैं कि परशुराम जी के जीवन में से जो क्रोध का जहर है वो पूरा निकल जाए इसके लिए वो प्रैत्निशील हैं जिस समय उन्होंने का धनुया कह रहा हैं तो लक्षुराम जो बोले हमारे लिए तो सब धनुष समान हैं महराज कोई साभी धनुष हो कोई बड़ा हो कोई छोटा हो वो सब समान हैं और ये धनुष जिसे आप विश्विदित महादेव का धनुष कह रहे हैं ये तो बड़ा सड़ा गलाब पुराना था इतना पुराना था कि इसे मेरे भाया बड़े भाया राम जी ने ठेड़ी निगास से देख लिया विचारा तूट गया अपने आप इसे तो चूने की भी जरूत नहीं हो देख छुआ था है थोड़ा सब तोड़ा सब चुआ था तूट गया इस सुनुष का कोई दोश नहीं लखन लाल ने ये भी स्पस्ट कर दिया कि धनुष किसने तोड़ा है लखन कहा हसी हमरे जाना सुनुष देव सब धनुष समाना काच्छ दिलाब जून धन तोरे देखा राम नयन के भोरे छुवत दूट रगुपती ना दोशू छुवत दूट रगुपती ना दोशू मुनि पिनु काच करिये कत दोशू मुनि प्रवर आप तो बेकार में क्रोध कर रहे हैं ये क्रोध करने का समय नहीं है तो आनंद का उल्लास का समय है इस आनंद में आप भी पधार गए तो आनंद अनंद गुना हो जाता लेकिन आप तो क्रोध किये चले जा रहे हैं ये धर्ष तूट गया तो क्या हो गया इसमें एक प्रतिग्याती वो पूर्ण हुई रामजी ने इसे तोड़ा नहीं चुआ चूते ही विचारा तूट गया इसमें उनका क्या दोश है मुनि प्रवर बार बार लखनलाज जी छेड़ भी रहे हुए मुनि प्रवर कहकर बस इसी बात को फिर पकड़ लिया परशुरामजी ने बोले तू मुझे बार बार मुनि कह रहा है मैं कौन हूँ मैं तुझे बताऊँ देख ऐसा कहकर फरसा उठाया ये फरसा देख लकन लाल ने देखा हाँ है तो फरसा ही क्या करो इसका गोले देख कोई जंडा है आपका ही इस नीचे कीजिए इस नीचे कीजिए मैं मैं कौन हूँ मेरा स्वभाव जान मैं तुझे बालक समझ कर छोड़ रहा हूँ तु बच्चा है इसलिए छोड़ रहा हूँ तु मुझे केवल मुनि मान रहा है अरे मैं जानता है मैं कौन हूँ मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ, जय हो ब्रह्मचारी जी महराजी, अरे मैं चंत क्रोधी हूँ, ये तो कोई अच्छी बात नहीं हुई, आप क्रोधी हैं, क्रोध करना तो अच्छा नहीं है, बस लखनलाल बार बार उनकी उस क्रोध आगनी में अपना वचन का घी डाल रहे हैं, और क्र जोद आस्मान को छू रहा है भोले चिताई परस की ओरा भोले चिताई परस की ओरा रेशच सुनाई सुभाव ना मोरा बालक बोली बधाउ नाई तो ही के बन मुनी चार जान नाई तो ही के बन मुनी चार जान नाई तो ही पार्रम रख्म चारी हति को ही बिश्विरिद चत्रिय गुल तो ही पिश्विरिद चत्रिय गुल तो ठैंक कर प्रोधित हो गए परशडाम दिए उस फरसे को एक बार फिर उन्होंने उठाया ये देख फरसा जिससे करोडो करोडो शत्रियों का मैंने नाश किया है तु क्या चाहता है लखनलाल बोले ऐसा है मुनिश्च्वर फिर मुनी कह दिया फिर उनके आग लग गई मुनिप्रवर बात ये है मैं क्या कहूं आपको आपके सिर पर चटा जूट थी मस्तक पर त्रिपुंड था वलकल वस्तर पहन कर आप आए थे ये बात अलग है कि एक हाथ में आपने धनुश ले रखा है दूसरी हाथ में फरसा है मैं समझा किसी को देने के लिए आप आए हैं या आप तो कुछ कोई भटमानी तो नहीं लगते हैं लेकिन आप कह रहे हैं कि मैं वीर हूँ मैं खाली मुनी नहीं हूँ तो मैं आपको महावीर समझ कर प्रणाम करता हूँ पर शुराम जी कुछ संतुष्ठ हुए कुछ तो समझा ये बालक पर तब ही उन्होंने कहा लेकिन माराज एक क्रपा करो ये बार बार मुझे फरसा मत दिखाओ ये बार बार आप फरसा उठा लेते हो ना इसे नीचे ही रखना दो आप तो ऐसा सोच रहे हैं कि फूँक से पहाड उड़ जाएगा यानि पर शुराम जी को फूँक कह दिया अपने आपको पहाड कह दिया फूँक से पहाड उड़ जाएगा क्या आपने हमें कोई कुमड़े के बतिया समझ लिया है वो कच्चा फल जो तरजनी दिखाने से मुर्जा जाता है ऐसा समझ लिया है क्या आपने माराज पिहसी लखन बोले म्रदुबानी आओ मुनीस महाभटमानी आओ मुनीस महाभटमानी मुनि पुनि मोही दिखाव कुखारू चेहत उड़ावन फूंकी बहारू चेहत उड़ावन फूंकी बहारू पिया कुमड़ बतिया को नाइश्मिया पिया कुमड़ बतिया को नाइश्मिया जेतर जनी दे की मर जाईए जेकर जनी दे की मर जाईए कौशिक महामुनी सीधे महामुनी विश्वामित्र को हाक लगाई परशुराम जी ने क्रोध में भरकर परम भेंकर लक्षमनलाल के उत्तरों से और अधिक कुपित हुए चले जा रहे हैं महामुनी परशुराम विश्वामित्र अपने इस इश्य को बचाना चाहते हो इसकी रक्षा करना चाहते हो ये मंद बुद्धी लगता है काल के वशिबूत हो गया है और ये स्वैम नहीं बलके अपने सारे परिवार का घातक है मुझे ऐसा दिखलाई दे रहा है यदि इसे बचाना चाहते हो न हमारे प्रताब के विशे में बदलाओ और हमारा क्लोध कितना भेंकर है इसे समझाओ और इसकी रक्षा करो कौशिक सुनव मंद ये बालक कुटिल काल बस निज कुल धालक कुटिल काल बस निज कुल धालक तुम हटकव जो चहाँ उपारा कई प्रताब बल रोश हमारा हमारा प्रताब हमारा बल हमारा रोश किसे समझाओ और इसे बचा लो इसकी रक्षा कर लो वनिवर को क्ष्ट देते हैं गुर्देव माहमने येवाभटमानी हमारे गुर्देव क्ष्ट केंडेना चाहते है वैसे भी सुयश आपका और बखान करें गुर्देव ये कोई बात जजेशी नहीं हमें आपका यश, आपका बल, आपका प्रताब आपसे अधिक बढ़कर और कौन कह सकता है यद्देपी मैं सुन रहा हूँ इतनी देर से आप यही सब कुछ सुना रहे हैं मुझे मैं इसा बल्वान, मैं इतना बड़ा प्रह्मचारी मैं इतना बड़ा क्रोधी, मेरा फड़सा ऐसा, मेरा रोश ऐसा यह सब कुछ आप कह रहे हैं और शास्त्र का वचन यह है, मैंने जो सुना है कि नकतनात सत्पुर्शा भवती कह देने से कोई महान नहीं हो जाता शास्त्र यह कहता है, अपने मुझ से अगर कोई स्वैम बखान करे नकतनात सत्पुर्शा भवती शास्त्र तो इस बात को कहता है महाराज लेकिन मुझे लगता है अभी आपको संतोश नहीं हुआ है सुनाइए, ऐसा शोता आपको कहीं नहीं मिलेगा मु निवर आप सुनाते जाइए, अपने प्रताब को हुआपने बल को अपने क्रोज को सुनाते जाइए और मैं सुनता चलाजाउंगा, सुनता चलजाउंगा, जब तक आपकी चाना में सुनूगा, उनाइए तो सहीhem सुनाइए तुमही अच्छत को बरने बारा अपने मूँ तुम आपन करनी बार अने हाती बहु बरनी नहीं संदोश तब पुनी कचुका हूँ जनी दिसरो की दुसरा है दुख साहँ जनी दिसरो की दुसरा है दुख साहँ रोकिये मत अपने आपको रोकिये मत सुना डालिये आज ऐसा शोता आपको दूसरा नहीं मिलेगा वैसे मैंने सुना ये है महराज क्षमा करना मुनिवर कि जो वीर होते हैं वो युद्धुमि में कुछ करके दिखाया करते हैं अपनी युद्ध कला का प्रदर्शन किया करते है केवल कहते कहते नहीं है जो केवल कहा करते है वो वीर नहीं होते उन्हें तो संसार कायर कहता है कायर ये शब्द जिस समय सुना अलक बद करने योग के है और उस समय तो सारी सभा ने भी लक्ष्माण लाल की बातों को सुनकर हाई हाई पुकारा था बस करो लक्ष्माण बस करो छोटे सरकार और उस समय सारी सभा को व्याकुल देखकर सब को घवराया हुआ देखकर मुंई पर्शुराम के क्रोध के समक्ष राम जी आगे बढ़े राम जी जो शांत करते हैं अपने बचनों के दौरा अपनी मधुरवानी के दौरा मुनिवर के क्रोध को शांत करते हैं ऐसा लग रहा है कि लक्षमन डाल के उत्तर मुनी परशुराम की क्रोधागनी को भढ़काने के लिए घी की आउती की समान है आउती और जैसे जैसे घृत की आउती पढ़ रही है वो क्रोधागनी भढ़कती चली जा रही है और जब बहुत अधिक भढ़कते हुए देखा तो जल के समान जैसे कोई जल के छीटे डाल रहा हो ऐसे जल के समान मधूरवचन महाप्रभु राम रिशिवन से बोले लखन उतर आहूती सरिस और भगपर को पत्रिसार पढ़ते देखी जैसा साम बजर भोले ररगूलबार शियावर राम चंद्रपद रिशिवन से बढ़कते लखन भड़का रहे है परश्राम जी को भड़का रहे है जो क्रोधी होता है ना उसका बल अगर क्षीन करना हो तो उसकी तरकीब यही है कि उसकी सामने हस दो उसकी बात को उड़ा दो उसकी बात का मजाग बना दो बस वो क्रोध में उसका बल छीजता चला जाएगा छीजता चला जाएगा ऐसी हालत परश्राम की हो रही है राम जी भी देख रहे है लगर लाल ने बहुत इस सीधे साधे मुनी को बहुत परिशान कर दिया है इसलिए स्वैम आगे बढ़कर आए और हाद जोड़कर भूले छोड़िये महामुनी आप तो बहुत बड़े हैं बहुत इतने बड़े तबस्वी है ये बालक है इसकी बातों का ध्यान मत किजिए बालक और बर्र का जो ततया होती है उसका सुभाव एक जैसा होता है किसको काटना है किसको नहीं काटना है पता थोड़ी होता है जिसको चू जाए उचे को काट लेते हैं इसलिए जो समझदार लोग हैं आप जैसे समझदार लोग हैं वो इस बात पर ध्यान नहीं देते हैं और पिर सची बात तो ये है, हाज जोड़कर राम ये अब तो कहीं दिया, कि इसका अपराद है भी नहीं है, जो आपको चढ़ा रहा है, ये आपको, जो अपना बहुत बैरी दिखाई दे रहा है, ये बालक, इसने आपका कुछ नहीं बिगाड़ा है, अगर कुछ तो मैंने बिगाड़ा है, मैं हूँ आपका अपराधी, मैंने धनुष तोड़ा है, मैं आपके सामने हूँ, आपके सामने सिर जुकाता हूँ, क्रपा करें, क्रोध करें, दंड दें, बद करें, कुछ भी करें, मेरे साथ करें, मैं आपके सामने हाथ जोड़कर अपना समर्प करता हूँ करता ही कर्चु काज बिगारा देनाही देनाही कर्चु काज बिगारा अप रादी में राद मारा अप रादी में राद मारा क्रिपा को पर बद बंधब को साई क्रिपा को बद बंधब को साई मों पर करिये दास की नाई क्रिपा को बद बंधब को शांत करते हुए अप रादी में हूँ ये नहीं है अप रादी आप इस पर खामखा नाराद हो रहे हैं जो कुछ करना है अब मेरे जात कीजिए मैं तो आपके सामने जुका हुआ हूँ मारिए छोडिए कुछ भी कीजिए मैं आपके सामने जुका हुआ हूँ ऐसा कहकर राम जी ने जैसी हाँ जोड़कर मुनिवर के सामने सिर्फ जुकाया जो पीछे खड़े थे ना लखलाल वो वो जैसी राम जी नीचे जुके और लखलाल ने वहीं से इंगोटा दिखा दिया और आगे तिट्शी करके आगे मठका दी बस भड़क गए वहीं महीं से भड़क गए राम मेरा क्रोड कैसे ख़तम होगा ये जो तेरा छोटा भाई है ना ये मुझे इसी तरह से केड़ी निगा से देख रहा है जब तक इसके गले में मैं फर्जा नहीं मारूंगा तब तक मेरा क्रोड बेकार है तरुकुल बेकार है कहमु निराम जाई रिस कैसे अजब अनुच तब चितव अनैसे एके कंथ कुठार ना दीना मैं का कोब कर लीना क्या फर्जा वा मेरे क्रोड का जो ऐसा दुष्ट बालक मेरे सामने करा हुआ मेरा फर्जा चल नहीं रहा है पर श्राम जी को अब तक समझ में नहीं आ रहा है कि फर्जा उठा लिया चल नहीं रहा इतनी देड़ तो कभी नहीं लगी, आज तक नहीं लगी, समझ नहीं पा रहे हैं, सुरूप कोई समझ नहीं पा रहे हैं, बात कोई समझ नहीं पा रहे हैं, क्रोध में आदमी सब कुछ भूल जाता है, पहर से परश्राम बिलकुल भूल गए, यहां तक के दिया, इसे मेरी आ लेकिन बहुत खोटा है ये, बहुत खोटा है, इसे हटा दो मेरे सामने से, लखनाल, वो बड़ा बाद आ सकते हैं क्या, वो बोले मुझे हटानी क्या जुरूर थे, मेरी शकल से अगर आप को इतनी चुड़ हो रही है, तो आप अपनी आखें बंद कर लीजे, कोई भी ने र लेकिन खेरियत यही हुई, कि ये बात उन्होंने लखनलाले मरी मर कहीं, जोर से नहीं कहीं, नहीं तो बताने क्या हो जाता बेगी कराओं किन आखिन ओटा, देखत छोट खोट निप ढोटा देखत छोट खोट निप ढोटा, बिंसे लखन कहा मन माही, बिहसे लखन कहा मन माही, मूने आख कदव को नाही मूने आख कदव को नाही कोई नहीं रहेगा, कोई दिखाई नहीं देख आपका गुच्चा भी शान तो जाएगा, लेकिन खेरियत यही हुई कि लखलाले बात मनी मन कहीं परशाम देखा, बोला कुछ, नहीं बोला, अब लखन नहीं बोले, तब रामजी की दर्फ देखा तू बड़ा है ना, बहुत ग्यान पिला रहा है मुझे, बहुत ग्यान के उपदेश दे रहा है शंकर का धन तोड़ कर, और दुष्ट मेरा मुझे ग्यान सिखाने के लिए आ रहा है तू भी कोई कम नहीं है, क्रोध करके, अब जो लखलाल पर क्रोध बरसना था, अब वो रामजी पर बरसने लगा है परस राम तब राम प्रती बोले उर अतिक्रोध, संभु सरासन तोरी सथ, करची हमार प्रभूध, शियावर राम चजंद्र पर जैए झाल